आपको वाज आरी मेरी हलो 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 टेक तक में आप सबका स्वागत आज हम लोग लाइब आये हुए एक लॉंच इवेंट पे जहां पे टेक्नो ने अपना एक नया फोन लॉंच किया है जैसे आप डिस्क्रिप्शन में बेख सकते हो देव लॉंच्ट न्यू फोन बजट फो जब भी हम लाइब करते है पहला सवाल होता है यह दाम क्या है दाम क्या आपको डेश्क्रिप्शन में रहा है पकड़ आप डाम के बाद बाकी की बाते है अब मेर से सुनो जो फोन है बता हूँ बहुत लाइब है एक्सौ तो ग्राम का है अभी कुछ समय पहले मैंने 169 ग् इसकी स्क्रीन है इसकी इसकी स्क्रीन है जैसे हमने आपको एक बार पहले भी बताया था कि 2018 में आने वाले डाइम में जो फोन्स है वो और और बैजल लेस होते चले जाएंगे इसमें भी अगर आप देखो तो जो बटन जो फिंगर्प्रेंट स्कैनर है वो पीछे शिफ्ट कर दिया इन्होंने यहां पर जिस टेक लुक बिल्कुल कैमरे के नीचे इन्होंने इसको प्लेस किया हुआ है और सामने की तरफ से स्क्रीन जो है वो पूरी तरीके से अल्मोस्त, इस बेजल लेस, 18 इस तो 9 के रेशियो में यह फोन है और आपको पीछे की साइट पे वर्टिकल तरीके से आपका कैमरा और नीचे इसका Quad Flash है इसमें, it's a Quad Flash what they call, Quad Flash का मतलब है that the flash is going to ensure that all parts of the frame are lit up when the photograph is clicked तो यह Quad Flash इनोने पीछे दिया हुआ है, साइड में आपको इसमें, close up लेना मनें इसका, बटन्स देख रहे हैं इसमें, clearly Zoom in करके देख लो या उसमें focus डालो, these are the buttons that you have, of course एक आपका switch off, switch on button है and you have the volume buttons here इसमें आपका जो SIM slot है, वो यहां दिया हुआ है and that's about it, पीछे की तरफ fingerprint scanner है and सामने यह bezel-less है अब इसमें जो 3.5 mm, 3.5 mm jack जो है नोने नहीं अटाये, it's still very much there और उपर की side पे यह दिया हुआ है और नीचे इसके अफकॉस जो charging port है and the speaker that you have over here अब इतना मैं बता हूँ, जो SIM slot है, सबसे बहले इसी से ही शुरू करते है SIM slot इसमें आपको hybrid नहीं दिया हुआ है आप इसको, usually आपके पास option होगा, या तो आप extra SIM लगाओ या तो आप उसमें एक SD card डालो इसमें आपके पास option हमेशा रहेगा, एक extra SD card डालने का भले ही आपके फोन में दो SIM डलेगो तो आपको आपको 2 SIMs और इसके इलावा एक SD card का तीन slots आपको इसके अंदर मिल जाएगा इसके इलावा अगर हम फोन के बात करें इस फोन का जो में फीचर है, magic in any light मनन वहां देखा न अब जितने भी इनके standies हैं, blackards हैं, boards हैं हर जगा लिखा हूँ है magic in any light, experience more with the technomagical camera and full view display of cam on eye cam on eye जो camera का नाम है अब इसमें ऐसा क्या है है cameras में आजो वापस, आजो वहीं पेचर है cameras में ऐसा क्या है जो जिसके वज़े से they have been pitching on it पीछे का camera 13 megapixels का है पीछे का जो camera है that is a 13 megapixel camera and सामने भी we have a 13 megapixel camera for selfies frontal camera is also 13 megapixels frontal camera में आपको दो type के flash मेल रहे you getting two flash options in the frontal camera पहला flash का option is a screen flash जो हमारे पास usually हम phones में देखते है screen flash के इलावा इन्होंने एक और LED flash का option यहां पे दिया हूँ so that is something which is of course you know that's something that they are pitching on एक और जी जो उन्होंने आड़ी है इनकी जो है इस phone में वो इसकी खासियत है because of the flash, dual flash के साथ कोई भी photograph अगर आप ले रहे हो, selfie ले रहे हो, अंधरे में ले रहे हो तो उसमें everything in the frame is going to be very well lit एक और जो इन्होंने, another thing that they are riding on is video chats अगर आप कर रहे हो उसमें it's going to be very well lit that is the next thing that they have been really really speaking about पूरा event अभी हमने घंटे बर कैसे बहले attend किया है तो this is one thing that they have been really pushing on and यह main खासियत है इसकी अब अगर थोड़ा बात कर लें इसकी specifications की तो वेल, आजो, हमने थोड़ा सा आगे, आजो घर साथ स्क्रीन पे focus ले जाओ और थोड़ा सा अगर हम आपको बताएं कि इस phone की जो phone के बारे में अगर बताएं, phone आपका यह जो है techno cam on eye, इसमें आपको मिल रहा है phone जो है android 7.0, nougat पे function कर रहा है Oreo का अपडेट, इस पे बहुत जल्दी आजाना चाहिए पर अभी तक यह nougat पे है and apart from that, you're getting 3 GB of RAM, 32 GB of internal storage, 32 GB internal storage है, 3 GB RAM है और Media Tech Processor पे यह, Quad Core Processor है, इसका Media Tech Processor that is what it is functioning on, जो इसका operating system है, जो इसका interface है that has a high OS version on it, तो android 7.0 के ऊपर, high OS version 3.2.0 वो, they've overlaid on top of the android nougat experience तो out of the box नहीं है, they have their own interface on top of that that is what mainly we are carrying in the camera इसमें अगर मैं देखू, मैं अब सेल्फी लेकर देखता हूँ कि बेसिकली इतना कैमरे के बार में बताया हूँ है तो है क्या exactly, how good is it? there we go, camera आप हमने on करके देखा है, so wide angle lens भी, इसमें थोड़ा 80 degrees wide angle है, अगर हम सेल्फी बे लेकर चलें, let's see मने नौर में दोनों खड़े हूएं इस वकत, let's see कितना यह पकड़ रहा है and it's capturing actually a lot of area, it is capturing a lot of area, इसको हम photograph अगर flash में on भी कर देता हूँ इसका तो flash के आप अगर देखो इसमें दो options है, so these are the two, फिर से आप देखो, these are two options that you have एक flash off है, यह वाला अगर हम करके देखें, so that was the LED flash, photograph का, that is what it's looking like and अगर हम दूसरा इसका option ले, so that you have the flash constantly on and you then click a photograph, so that's what it looks like, इसको अब बंद कर सकते हूँ and you bring it down here, so this is what the two photographs look like, इसको मैं अब रेर camera से क्लिक करके देखता हूँ रेर camera से हाँ पर देखते हैं, so अब देखो आप पीछे के पूरा का पूरा Victoria, you mind we take a photograph of your जुझ, Victoria टेक्नो से हैं and खुमारे ले, she's being very sweet and she's brought a phone for us, so okay if I just want to stand in front of Techno, so we'll take a photograph of her, आपका सवाल जो है वो उसका मैं पॉजिटिव में आंसर दे रहा हूँ हां जी बिलकुल 18 इस्टू 9 के ने आने वाले टाइम में आपको एक पहले जो रिपोर्ट करके दे थी 2018 में ये सारे पॉन्स प्रेटी माच बेजल लेस्टू 9 इस्टू 9 होने वाले हैं तो लेट ये वाला तो इस तरीके से ही है और ये ओपलाइन की अगर मिस कर रहे हैं तो बैटरी 3050 मह की बैटरी है और प्रा बैट करें तो ये इस बांट चाहर ये अग लागा करें में अगर सो अगर बैट करें है जानना के आख किरें और उसानना तो आन अ के साथ Mendonin की अगर पहले बात करें और ये दिए और या कोई और चीज जो आप जानना चाहरे हो फोन के बारे में तो आप मुझे बताओ I think we've pretty much gone over I think we've pretty much gone over everything ठीक है? I think that's my time with you guys बलो बलो उंचा बलो camera 3GB RAM 3GB RAM इसका में आपको बदाया है 3GB RAM और 32GB की internal storage, that's what it is functioning on so that's what the phone is all about कुछ और अगर आप जानना चाहरे हो अचा, colors, इसमें एक आपको blue color का option मिल रहा है आप देखो blue मिल रहा है आपके पास option, एक black है और there is one gray, is it? gold gold है black है and then there is a blue so हमारे पास अभी इस वाकर blue है black of course is also quite nice to look at and you have the champagne gold so that's what the phone is all about fingerprint जो इसका scanner है, it functions as a button as well तो फोन को अगर आपने अनलॉक करना है तो आप इसको यूज करोगे, अगर आपने कोई कॉई कॉज आंसर करनी है उसके लिए भी आप इसको fingerprint से आंसर कर सकते हैं so that is something which is nice and split screen है इसमें, you can use different apps and split it और Zavithi extended screen space आप इसमें अलग-अलग apps को यूज कर सकते हो so we're going to, you know, unboxing तो क्या करेंगे, इस phone की सब कुछ दिखा चुके हैं but we'll give you a full review once we've used it कोई और सवाल हो, तो comments में छोड़ते जाना we'll respond to you after this okay, see you, bye